इस प्रॉब्लम में हमें x की value क्या given है? हमें x की value given है x equals to 1 upon 2 minus root 3 ठीक है? x की value क्या given है? 1 upon 2 minus root 3 मैं क्या करूँगा इसको rationalize कर दूँगा इसको rationalize करने के लिए यह क्या लिखा हुआ है a minus root b इसको a plus root b से उपर नीचे multiply कर देंगे ठीक है तो अगर मैं 2 plus root 3 से numerator और denominator multiply करूँगा तो इस पर कोई फरग नीचे पड़ेगा ठीक है तो यह क्या आजाएगा? यह आजाएगा x equals to 2 plus root 3 numerator में आजाएगा 2 plus root 3 और denominator में क्या आजाएगा 2 a minus b into a plus b that is a square minus b square तो 2 का square that is 4 minus b का square यानि की root 3 का square that is 3 तो यह किस्ता हैगा? 4 minus 3 is 1 तो यह आजाएगा 2 plus root 3 तो हमारे पास x की क्या value आई? हमारे पास x की value आई 2 plus root 3 ठीक है? तो अब हम क्या करेंगे? मैं 2 को LHS में ले जाएगा तो यह आजाएगा x minus 2 equals to root 3 अब मैं क्या करूँगा? इसका square कर दूँगा square करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा? मुझे मिलेगा x square minus 4x square करेंगे तो क्या मिलेगा? x square minus 4x plus 4 is equals to 3 यानि की किसकी equal आजाएगा? यह आजाएगा x square minus 4x plus 1 equals to 0 ठीक है? ठीक है? ठीक है? तो यहाँ से मेरे पास x square की क्या value आएगी? x square की value आएगी 4x minus 1 ठीक है? सब 4x minus 4x plus 1 को मैं RHS में लेगा ठीक है? अगर मैं x से multiply कर दूँगा तो ऐसे x cube की value किया आजाएगी? इसको दो तरफ x से multiply करतेंगे तो यहाँ जाएगी 4x square minus x ठीक है? अब मुझे value किसकी निकाल लीएगी? मुझे निकाल लीए x cube minus 2x square x cube minus 2x square minus 7x plus 5 ठीक है? तो यह क्या आजाएगा? x cube की जाएगे मैं क्या रख सकता हूँ? 4x square minus x ठीक है? x cube की जाएगे मैं रखा 4x square minus x ठीक है? बाकी क्या है? बाकी सेम रहेगा? that will be minus 2x square minus 7x plus 5 ठीक है? तो यह क्या आजाएगा? यहां जाएगा 4x square minus 2x square is 2x square minus x minus 7x is minus 8x plus 5 ठीक है तो अगर मैं इस equation को देखूँ तो इस equation से मुझे क्या मिलता है अगर 1 को मैं RHS में ले जाओं तो मुझे इस equation से मिलता है x square minus 4x is equals to minus 1 x square minus 4x equals to minus 1 अब इस equation में देखेंगे अब इस equation में देखेंगे ठीक है मैं यहां से अगर 2 कॉमल लेता हूँ तो यहां जाएगा x square minus 4x ठीक है ठीक है तो मैंने इन दोनों में से 2 कॉमल नहीं है plus 5 ठीक है तो x square minus 4x की से मैं क्या लिख सकता हूँ यहां से मेरे पास आए x square minus 4x की से माइनस 1 तो यहां जाएगा 2 into minus 1 plus 5 यहां कितना जाएगा यहां जाएगा minus 2 plus 5 ठीक है तो value मेरे पास क्या आए value है मेरे पास 5 minus 2 that will be equals to 3 तो answer क्या आएगा answer आएगा 3 इसके value कितने आएगी इसके value आएगी 3 the answer will be 3